और देखिए यह vacancy नहीं है इसमें मैं किसी vacancy या नोकरी के बारे में आपको चाचा नहीं करूँगा इसमें मैं career respects education के बारे में थोड़ीच चाचा करूँगा अगर आप 40 साल के हैं तो आपका बच्चा पढ़ने ना एक हो गया है अगर आप 20 साल के तो आपका हो सकता छोटा वाई पढ़ने कला हो तो यह हर किसी उमर के बच्चों को बड़े बज़ुर्गों सब को देखना चाहिए और यह ज्यान लेना चाहिए और फीचर में जितना भी भला हो सके लोगों का इस चीज को आज बताना चाहिए लोगों को चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो के बारे में तो देखी सबसे पहली बात जो है ना नवदे विद्याले समीती भारत में अगर आप गवर्मेंट सेक्टर में जाएं अच्छे स्कूलों में तो भाई नंबर वन पर कौन आते हैं नवदे विद्याले समीत के स्कूल आते हैं यह नंबर वन यह नंबर टू जो ना केंद्री विद्याले आपस में चलती रहती है लेकिन केंद्री विद्या कर रहा हूं यह कच्छा 9 में अगर आप अपने बच्चे को एडमी संदिल आना चाहते हैं क्लास 9 में तो उसके बारे में वेकेंसी आ गई हैं इसके फॉर्म अगेरा पढ़ने शुरू हो गये हैं और इसका एक रेटिन एक्जाम होगा उसके बारे में आपको बताऊंगा तो आपके लिए और आगे बढ़ते हैं तो यह जो है अभी जो बच्चे कच्छा 8 में पढ़ रहे हैं तो आपके लिए यह फॉर्म इसमें बढ़ सकते हो अभी बढ़ सकते हो फरिवरी में इसका रेटिन एक्जाम होगा और आपके जो ना जुलाई अगस्त में आपके सेशन स कर दिया है काम ठेक है मतलब कि आप अपना ओलाइन फॉर्म भर सको और यह 1968 में जवार नोदे विद्याले पॉलसी आई थी जिसके तब से विद्याले चल रहे हैं और आज जो है ना अब भी चलते जा रहे हैं और एक अच्छी रेपोडेशन बना के रखी है इसके फीस के अच्छी आए सबसे पहले मैं आपको बता लोगेशन यह और दूसरा लेते हैं टो से एक वն वे अब देखो इसमें क्या-काय होता आपकर क्या पाई से लगए नहीं तो दिखिये फ्री स्कूल जो है आपकी स्कूलिंग है वाइल एजुकेशन इन्दा स्कूल इस प्री मतलब इसके कोई पैसा नहीं लगता है बोर्डिंग इन लॉजिंग यूनिफॉर्म एन टेस्ट बुक ये सारी चीजें जो है ना आपकी फ्री रहेंगी ठीक है तो मतलब की रहने का खाने का किताबों का यूनिफॉर्म का स्कूल ड्रेस का इसका कोई पैसा नहीं लगता है लेकिन 600 रुपए प्रती मन्त जो है ना collected from the student of class 9th to 12th ठीक है तो मतलब का च्छा 9 से 12 से 12 तक के बच्चों के लिए 600 रुपए मन्त लिए collect किये जाते है और विद्याले विकास ने दिखे नाम से लिए जाते है अब देखिए अगर आप जो है ना SC है ST है या कोई भी girls student है या अगर आप BPL से जिसे बिलो पावर्टी लाइन कहते है आपके पास वह अला कार्ड है तो आपसे जो है ना कोई फीस वगएरा इसमें नहीं ले जाती बिलकुल मुफ्त सिच्छा होती है ना रहने का ना खाने का ना पहनने का किसी चीज़ का ना किताबों का कोई खर्चा नहीं है इसमें ठीक है तो किन-किन लोगों के free है यहां से बता दू SC ST और कोई भी लड़की ठीक है कोई भी लड़की अगर मतलब girls candidate है तो उसकी विफ्री है लड़की मतलब चाहे वो जन्रल की वो VC को कोई फरक नहीं पड़ता ठीक है अब देखो अगर आपके पिताजी सरकारी नोकरी में गौर्मेंट इंप्लाइए तो आपको 1500 रुपए प्रती महीने की यहां पर आपकी जो ना फीस वगरा लगेगी तो यह चीज है इंपोर्टेंट है और जो है आगे देखते हैं इसके बारे में और क्या सरंखला है आपकी जो फॉर्म अंदेव देट है फॉर्म भरने की दर लाश्ट डेट टू अप्लाई इच दस दिसंबर तो आपके पास एक अच्छा टाइंग में आभी क्या चलना नौंबर और दिसंबर दो महीं ने आपके आथ में पूरे-पूरे सोच विचार के आराम से इसमें फॉर्म भर दीजिए सोचने विचार्णिक में तो कहता हूं कोई ज़रूती नहीं है आप इसमें फॉर्म भर्यों थोड़ी सी पड़ाई लिखाई कीजिए ठीक है क्योंकि इसका एक्जाम जो होता कंपटीशन काफी अच्छा होता है कई सारे बच्चे इसमें जो है नहीं जा पाते है देखिए यह इसकी स्थापना जो अब्जेक्टिव क्या है इसका तो प्रोवाइड गुड क्वाल्टी मॉडन एजुकेशन तो एक अच्छी क्वाल्टी की मॉडन सिच्छा आपको प्रोवाइड की जाती है टोटल भारत भर में 636 आपके टोटल जवार नवदे विद्याले हैं 28 स् साथ union territory मतलब के अंदर सासित प्रदेशों में पहले हुए हैं तो अभी ये class 9 में admission की बात हो रही है आप देखिए थोड़ा सा how to apply अपना form कैसे बहर होगे आप देख लिए आपके form 24 अक्टूबर से शुरू हो चुके हैं और 10 दिसंबर तक चलेंगे और देखिए आपको ये website www.nvsadmissionsclassonline.in पर जाकर आप अपने online application भर पाओगे ठीक बच्चों आपका जो रिटेन एक्जाम है वो Saturday मतलब दिन सनिवार 8 February 2020 को कंड़क कराये जाएगा जो आपके नजदी की जब हरनवोद्य विद्याले होगा आपको वहाँ इमताहन अपना देना पड़ेगा ठी भी नोटेड फ्रॉम दा अप्लीकेशन पोर्टल अफ्ता जो एन्वेस की ओफिसल वेबसाइट जो मैंने उपर या फिर आप डायक्त यह डालिएगा अन्वेस.nice.in आप ओफिसल वेबसाइट पर चले जाएगे तो वहीं पर आपको जो आना यह देखने को मिल जाएगा और अपना एड्रेस भी दोगे तो आपके स्पीड पोश्ट एक आएगा कि आप जब और नोदे विद्याले के लिए सेलेक्ट हो गए आप नाइडमिसन वागेरा ले लिजीए ठीक है इस सेशन में 2019-2020 में अगर आप क्लास एर्थ में पढ़ रहे हैं तभी आप इसके लिए पाटिस्पेट कर पाएंगे इस इस इंपोर्टन ठीक है जब अभी आप पाटिस्पेट करेंगे तो फरिवरी में आप एक्जाम देंगे तब आपका जुलाईगर्स से कच्छा नौ हो या आप कुछ और हो तो उम्र सीमा में किसी को कोई रियायत नहीं है बच्चे की उम्र 15-2004 से लगा के 34-2008 के बीच में होनी चाहिए वही बच्चे इसमें बाटिस्पेट कर पाएंगे और अभी कच्छार्ट में वह बच्चे पढ़ रहे हों आंगे देखते हैं रिजर्वेशन आप यहां से देख सकते हैं दा एक्जिस्टिंग वेकेंट सीट इन दा सीस्टी कटेगरी एड नोटिफाई और रिजर्व फॉदा देखिए कुछ सीटे हैं जो अना सीटी बच्चों के लिए रिजर्व हैं तो वो सीटे आपके लिए रिजर्व रहेंगी सेलेक्शन और एडमिशन की बात करूँ तो आपका सेलेक्शन एक रिटेन एक्जाम के बैसिस पर होने वाला है और जो बच्चों का नाम आ जाएगा बस उन बच्चों को बुला ले जाएगा आपकी एजूकेशन सुरू हो जाएगी डेटा फिजामिशन आपकी आट फर व अगरेटी कई सारी और समस्याएं होती इसलिए उने थोड़ा से जयदा टाइम दिया है आपका जो पेपर है वह हिंदी और ऑंग्रेजी दोनों भासाओं में आएगा आपकी जो चाया हो नहीं परता तो नहीं बता होती है आपको बच्चों को यह ऐसी होती है आपको गोले नर्ष कि औब्र स्थ्ट का यह होता है कि एक प्रश्र न उसके चार उत्तर दे रखने प्रकिन हमत्र स्भी जो उत्तर से इसे गुले काले कर देना इसे करके ठीक है तो यह इस तरह आपको अपने तो यह चीज़ ध्यान ने किएगा आपको जो प्रश्ण आएंगे वो कहां से आएंगे कच्छा आठ से आपके जिस क्लास में आप पढ़ रहे हो उसी क्लास से सारे प्रश्ण पूछे जाएंगे आपको इसके लिए कोई अधर चीज नहीं पढ़नी कोई दूसरे से जाके बहुत अच्छे से पढ़ना यह सब्जेक्ट अंग्रेजी, हिंदी, गड़ित और साइंस इन्हें तो बहुत अच्छे से द्यान से पढ़ना क्योंकि इसी से आपका जो ना टोटल सो नंबर का प्रश्ण बनाए जाएगा अगर आप सीवेसी बोर्ड में पढ़ रहे हो तो आपको तो किसी और किताब के लिलने की जरूती नहीं क्योंकि सारा स्लिवस जो भी आपके एक्जाम में पूछा जाएगा वो सीवेसी की किताबों से ही पूछा जाएगा सीवेसी बोर्ड की ठीक है अगर आप किसी अन्य बोर्ड से बढ़ रहे हो माली आप यूपी या जो भी बोर्ड पंजाब बोर्ड से आप पढ़ रहे हो तो हो सकता है आपकी बोर्ड की किताबों से सीवेसी बोर्ड का सलिवस मैच ना करता हो तो आपको सीवेसी बोर्ड की किताब है पढ़ नीक दूँगा वहां आप इसका डिटेल सलिवस देख पाओगे आप वहां इन बॉक्स में दूँगा आपको लिंक वहां से आप क्लिक करके चीजों को और देख लिजेगा डिटेल स्लेवर्स आपको वहां से मिल जाएगा अब थोड़ा सा और आंगे बढ़ते हैं अब देखिए आपको स्लेवर्स के बारें बता रेते हैं जो आपका अंग्रेजी है 15 15 नंबर का आने वाला है 15 कुस्टेंस रहेंगे आपको एक कुस्टेंस एक नंबर का ये सारे स्लेवर्स है डिग्री आप कंप्यूजेशन मॉडर लेक्जरी इस यूज़ा प्रिपोजिशन टेंस फॉर्म ठीक रिपोर्टेड स्पीज वर्गेरा कंप्रेंस वर्गेरा वार तो यह आपके हिंदी के टॉपिक है मोहावरा लोकॉप्तियां अपठित बोधात्मक प्रश्ण ठीक है तो ऐसे अंसीन पैसे जिसे आप कहते हो ना भई चीज थी अंसीन पैसे आप यहां से जनरल साइंस से आपके क्या कॉस्टेंस रहेंगे फूड से रेल्टेरियल से रे तो यह आपके साइंस से कॉस्टेंस इस तरह के रहने वाले 35 अमभर की साइंस था रही है तो अच्छी तह 얼마나 धिश्टिक है कि वस्टेरन यहीं कोने साइश के बाहर से समय नंचार You आपको देखना है तो इसका भी मैं लिंक दूगा क्योंकि मैं हर इस्टेट्ट वाला है। कि अगर दिखाऊंगा आपको तो करीब करीब 100 पन्यों की ये वेकेंसी हैं किसी स्टेट में कितनी है तो आप देख सकते हो कि मद्य प्रदेश राज में इस जिले में ठिक डिस्ट्रिक्ट में अगर मालवा इस डिक्षिन में टोटल 51 सीट है तो ये चीज़ आप देख सकते ह अगर वीडियो पसंद आयो तो इसे लाइक कीजी क्योंकि बच्चों के करियर का सवाल है आपर और चोटे-चोटे-चोटे बच्चें इन्हें सारी जानकारी नहीं होती है जैसे कि सोचिए हम ही आप जब क्लास एर्थ में थे तो इन सब चीज़ों की जानकारी हम लोगों की नहीं थी तो आजकल के बच्चे भी कहा इतनी चीज़ों पाती है तो आप बड़े लोगों को ही छोटे बच्चों को गाइड करना है एक बेतरीन एजुकेशन उन्हें मि बात करें तो आपर अगर केजी पेजी का वह बच्चा है तो उसके महिने के फीस पांच जारूपय के करीब है एक मध्धमवर का परिवार उतनी फीस अफॉर्ड नहीं कर सकता नहीं दे सकता सीधी सिवाद क्योंकि पिता जी उसके पंदरा से बीस जारूपय कमाते हैं अग अमीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आयो इसे जितना हो सके सेर कीजिए जो भी आप यूज करते हों फेस्टाग्राम ट्विटर हर जिका बताइए और आप मोखिक भी चर्चा कर सकते हैं कि क्लास नाइन्थ में जो वार्नवोदेविद्याले की वेकेंसी आ गई हैं लोगों को बता सकते हैं ताकि उनके भी करियर अच्छे बन सके इस यूडियो में इतना ही हम आप से मिलते अगली वीडियो में तब तक लिए वन्द मात्रम